नमस्कार मैं हूँ विद्या सागर स्वागत है आप सभी का हमारे खास कारिकरम में और सबसे पहले बात करते हैं चित्रकूर से बड़ी खबर आ रही है जहांपर जल्द ही लगाए जाएगा ऑक्सीजन प्लांट राज्यमंत्री चंडिका परसाद उपादियाई ने दिये हैं 55 लाख रूपिये ऑक्सीजन प्लांट के लिए Vid paycheck निदी से दिये गए 54 लाख रूपिये DM को पत्र लिखकर राजमंत्री ने विधायक निदी से मदद की है एक वार आपको फिर से बता दिया Oxygen Plant के लिए विधायक निदी से 55 लाग रुपिय दिये गए है DM को पत्र लिखकर राजमंत्री ने विधायक निदी से मदद दी है चित्रकूट में जल्द ही ऑक्सिजन प्लांट लगाए जाएगा इस वट जो रेश में हालात हैं खासका उत्तर प्रदेश में भी कई जगों पर ऑक्सिजन की कमी की खबरी आ रही है ऐसे में ऑक्सिजन प्लांट की बहुत सवरत है और ऐसे में विधायक ने 55 लाख रुपय क की विधायक नेदी से जो फंड दिया है डीम को पत लिखकर ये बहुत ही सराहिये हैं तो चित्रकूट में जंद लगाया जाएगा ऑक्सिजन प्लांट और इस ऑक्सिजन प्लांट को लगाने के लिए 55 लाख रुपय की मदद दी गई है राजमंती चंद्रिका प्रसाद उ करती हुई मांग के मद्दे नजर जनपद चुत्रकूट में ही आक्सिजन का प्लांट लगाया जाने के लिए मैंने अपनी विधायक नदी से 55 लाख रुपय जिला दिकारी को पत्र लिक कर सीमो को निज़त करने के लिए अन्रोज किया है जनपद में ही प्लांट लग जान मरीजों को अक्सिजन के उचक्ता पड़ेगी वह यहीं पर उपलब दो सेगेगी और आगे चल करके किसी प्रकात की कोई कमी नहीं रहेगी मने जिला दिकारी कोई भी कहा है इसमें यह और भी कोई पैसों की कमी पढ़ती है तो यह संदासी भी मैं उपलब तकरा दूँगा और मैं चाहता हूँ कि शीकर से शीक यह प्लांट जिन पर मैं स्थाप में चाहता हूँ मौते हो रही है और उप्रबंधक कम्मुनिकेशन संध्याश शर्मा की भी कुरोना से मौत हो गई है मेट्रो में तैनाती नौइडा मेट्रो की महिला धिकारी की कुरोना से मौत हो गई है कल ही एस्पताल में भरती करा गया था और आज संध्याश शर्मा का निधन हो गया है एक वर आपको फिर से बता दें उप्रबंधक कम्मुनिकेशन के तौर पर तैनाथी उप्रबंधक के तौर नौइडार मेट्रो में और फिलाल जो खबर आ लिए बहुती दुखत कॉरोना से संध्याशर्मा की मौथ हो गई है नौइडार मेट्रो की महला अधिकारी की कॉरोना से मौथ हो गई है खबर मेरर से जहां रेमडी सीवर इंजेक्शन की काला बसारी का परदाफाश किया गया है पुलिस ने मामले में दो लोगों को गिरफतार किया है पीमारदार बनकर इंजेक्शन खरीब ने पहुंची थी पुलिस कोविड वाड के वाड वाई ने 25,000 में इंजेक्शन बेचा पुलिस ने वाड वाई समय छे लोग पर मुकदमा तर्ज किया है जानित हनाशत के सुभारती मेटकल कॉलेज का ये मामला है जहां पर रेमडी सिवर इंजेक्शन का काला बासारी करते हुए भंडा फोर किया गया है जानित हनाशत के सुभारती मेटकल कॉलेज का ये मामला है पर आपको फिर से बता दे पुलिस तीमरदार बनकर पहुँची थी पुलिस ने दो लोगों को गिरफ़तार भी किया है तीमरदार बनकर इंजेक्शन खरीद ने पहुँची थी पुलिस और फिर पोविट वाड के वाड़ बॉई ने 25,000 में इंजेक्शन बेचा पुलिस ने वाड़ बॉई समय चे लोगों को चे लोगों पर मुकात्मा तरच किया है दो की समय गरफ़तारी हुई है तो आपको बता दे कि रेमडे सीवर इंजेक्शन की काला बाजारी करने वालों की खैर नहीं है और मेरट में दो लोगों को गरफ़तार किया गया है वही छे लोगों पर मुकात्मा तरच किया गया है रेमडे सीवर इंजेक्शन की काला बाजारी का परदा भास किया गया है पुलिस ने तीमरदार बन कर इंजेक्शन खरेने के लिए जब पुलिस पहुंची तो वाड़ बॉई ने 25,000 में इंजेक्शन को बेचा फिलार इस पर खबर है जहां पर छे लोगों पर मुकात्मा दर्च किया गया है रेमडे सीवर इंजेक्शन की काला बाजारी को लेकर खबर प्रियाग रास्ते हैं और बिजली विभाग की बड़ी लापरवाही देखने को मिल लही है बिजली विभाग की लापरवाही से समीदा करमचारी की मौत हो गई है एक पर आपको फिर से बता दे करंट की चपेट में आने से समीदा करमचारी की जल कर मौत हो गई है पॉल्टी करने के लिए खंबिय पर चणा था उसी तोरां करेंट आने से मौत अगई परिजनों ने हंगावा किया है सुराव खानाशत्र के घुसड़ा पाबर हॉस के बर्चनपूर का ये मामला है प्रियागरास से खबर है जहाँ पर बिजली विवाग की बड़ी लापरवाही सामने आई है बिजली विवाग की लापरवाही से समीदा करमचारी की मौत हो गई है तस्वीरों आप देख सकते हैं दरसल मामला ये है कि ये करमचारी जो है वो बिजली ठीक करने के लिए पोल पर चड़ा था फोल्ट को ठीक करने के लिए खंबी पर चड़ा था और उसी दौरान करंट लगने से मौत हो गई परिजनों ने हंगामा किया है सुरों थनाशित के खुसरा पावर होस के बर्चंद पूर का ये मामला है तो बिजली विभाग की बड़ी लापरवाई प्रियागरास से खबर है जहां एक समिदा करमचारी की मौत हो गई है दरसल लापरवाई के करन ये मौत हुई है जिस वक्त इस शक्स ने खंडे पर चड़कर फोल्ड को ठीक कर रहा था वहां कानूनन पहले बिजली यानि करेंट को काट देना चाहिए लेकिन ऐसा नहीं किया गया था और आखिरकार बिजली में यानि करेंट लगकर इस शक्स की मौई है और खबर देली से है जहां ऑक्सीजन की कमी से 20 मरीजों ने दम तोड़ा है जैपूर गोल्डेन अस्पताल में बीती रात खत्म हुई थी ऑक्सीजन मिर्टक के परज़नों का रोरोकर बुरा हाल है आपको बता दें कि ऑक्सीजन को लेकर हाहा कार है ऑक्सीजन कमी की जनकारी क्यों नहीं पहले दी गई बरज़नों का ये कहना है गंगा राम और अस्पताल में भी ऑक्सीजन की कमी से मौते हो चुकी है लेकिन इस पीज जो बड़ी खबर आ रही है वो ये कि 20 मरीजों की मौत हो गई है आक्सीजन की कमी से दिली से खबर है तो जैपूर गुल्डेन अस्पताल में बीती राथ खत्म हुई थी आक्सीजन और 20 लोगों की मौत हो गई है 20 मरीजों की मृतक के परजनों का रो रोकर बुरा हाल है तस्विरों में आप देख सकते हैं कि पहले क्यों नहीं जानकारी दी गई ऑक्सीजन खत्म होने को लेकर और जब ऑक्सीजन खत्म नहीं थी वहां पर तो क्यों नहीं शिफ्ट किया गया दूसरी अस्पताल में स्थांते हैं है कि अधर लोग कोई बोलते है चालीज वक मर हैं अब यह लेडी आंदर पढ़ी सब्सक्राइब तो आपने देखा किस तरीके से परज़नों का रो लोकर बुरा हाल है और क्यों नहों आक्सीजन की कमी के कारण 20 मरीजों ने दम तोड़ दिया है आपको बता दें कि ऐसा पहला मामला सामने आया है यानि की पूरे देश भर में जो आक्सीजन की कमी हो गई है और आक्सीजन के कारण लोगों की मौत हो रही है चलिए आगे बढ़ते हैं लखनों से खबर है जहाँ पर डिप्टी सियम दिनेश शर्मा की पत्नी को भरती कराए गया है पीजिया एस्पिताल में भरती कराए गया है कुरोना संक्रमन के चलते बढ़ती कराए गया है डिप्टी सियम की पत्नी की हालत अभी इस्तिर है डिप्टी सियम दिनेश शर्मा भी हो आइसूलेशन में है तो कुरोना संक्रमन के चलते डिप्टी सियम दिने शर्मा की पत्नी को PGI लखनों में भरती कराए गया है फिलाल उनके जो स्थिती है वो स्थिर है तो कुरोना को लेकर पूरे देशवर में हाकार मचा है आम हो या खास हो हर किसी में कुरोना के लक्षन देखने को मिल रहे है और इसे बचने के लिए एक ही तरीका है और वो है मास्क लगाना ख़वर लखनों से है जहांपर डिप्टी सियम की पत्नी भी कुरोना संक्रमित हो गई है दिनेशर्मा की पत्नी और कुरोना से संक्रमित दिनेशर्मा की पत्नी को PG&R लखनों में भरती कराया गया है फिलाज दिनेशर्मा भी हाॉम आईसुलेंशन में है तो देश में ऑक्सीजन की कमी से बड़ी संक्या में लोग दम तोड़ रहे है ऐसे में हेल्थ मिनिस्ट्री ने एक एडवाईजरी जारी की है कि योग के जरिये भी शरीर में ऑक्सीजन लेबल को बढ़ाया जा सकता है तो कौन-कौन सा योग कुरोना मरीजों के लिए बीहत फाइदे मन्द है आईए देखते हैं कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौ खासकर उन लोगों के लिए काफी उपियोगी है जिनकी इंफेक्शन की वज़ा से फेफडे खराब हो चुके हैं और सांस लेने में दिक्कत हो रही है घर रहकर इलाज कर रहे मरीजों के लिए फायदे मत पेट के बल लेटने से ऑक्सीजिन की कमी दूर होगी प्रोनिंग से फेफडों पर पॉजिटिव प्रेशर बनता है और शरीर में ऑक्सीजिन की कमी दूर होती है यह चिकित्सियर रूप से प्रमारिक तरीका है पिछले कुछ समय से डॉक्टर भी इसे अपनाने की सलहा दे रहे थे और अब स्वास्ते मंत्राले ने भी इस तरीके को अपनानी की एडवाईजरी जारी करती है हाला कि प्रोनिंग के दौरान कुछ चीजों का खास बातों का ध्यान रखना जरूरी है खाना खाने के तुरंद बाद प्रोनिंग नहीं करना चाहिए खाने के कम से कम एक घंटे बाद ही प्रोनिंग करना चाहिए इसी भी पोज और समय शरीर के शम्टा के मुताबिक ही तैय करें वैसे कई और आसन भी हैं जो को कोरोना के मरीजों के लिए काफी फाइदेमन्द हैं मशूर योग घृटर वर्षिष्ट के अनुसार भुजंग आसन भी ऐसा आसन है जिसे करने से कोरोना के मरीजों को काफी फाएदा पहुचता है तो आज एक महत्पून आसन समझेंगे उसके लिए एक मत्रासन नियमित तौर पे करें आगर कुरोना पिडिद주ी भी है तो भी इस आसन को कर सकते हैं स्वास्त लोग भी कर सकते हैं पोस्ट कोरोना में भी जरूरी है जिस आसन को करना क तो भी आपको पोस्ट कोरोना जो इंपक्त है, नुकसान हुआ है, उससे सही वाग्य किये, कैसे किया जाली है, आसन का नाम है भुजंग आसन, भुजंग के यनि साप, साप के अंदर जहर होता है, वो जहर किसी ले होता है, वो अपने लिए नहीं होता है, जो बाहर से उसको चाहता है उसके लिए नुकसान दायस होसता है खत्रा वाला हो सकता है उसको वो जहर से नश्ट कर देता है उसी तरह जो यह हमारा गलत हो जाता है आपको रखना है हतेली को बगल में अब एलबो को बैंड करके अपने सरीर के सांस चिपकाने अब यहां से आप मस्तिक्स को या चिन्म को लगा के रख सकते हैं अब यहां से धीरे धीरे आप सांस लेते हुए अपर बॉडी को लिप्ट कर रहे हैं धीरे धीरे होगा जब हम एल्बो को सीधा कटके इस तरह सरतने कई जगत दिखाया जाता है इसे देखिए मेरे कमर पे वेट आ रहा है कमर दर्द होगा और हाट लंग्स मजबूत नहीं होगा क्योंकि सारा भार मेरे हांक ले लिया तो लंग्स हाट की ओपनिक नहीं होगी मलबूती नहीं होगी तिसलिए गलत प्रोसेस में नहीं जाएगा फिर से एक बार देखिए अंग्या सारी पुली रहेगी तो आप सपोर्ट दे पाएंगे सांस लेके उठाना है पहली बार ध्यान में रखना है दूसरी बार एल्बो बैंड रहे ताकि हांट लंग्स पे वेटा है वो दें दिश्टी को सामने या उपर रखें और फिर आसल में आने के बाद चार्व से पांस सांस या जितना कमफर्ट हो उतना दे रुखें और सांस छोड़ते हुए आप आएंगे और मकर आसल में रिष्ट करें तो कई ऐसे योग हैं जिने करने से कोरोना के मरीजों को लाब मिल सकता है उनी में से एक है फ्रॉनिंग काफी पुराना और विग्यानिक तोर पर ट्रमारित तरीका है इसके सकरात्मक परिणाम सामने आए हैं और अब भारत सरकार की ओर से एडवाईजरी जारी करने के औक्सीजन की कमी से दूज रहे लोगों को निश्चित तोर पर इससे फायदा मिलेगा ब्यूर रपोर्ट निज़वन इंडिया और गाज़ियाबाद में ऑक्सीजन प्लांट के बाहर लंबी-लंबी कतारे देखने को मिल रही है डेली NCR सहित गाज़ियाबाद में कई प्राइबेट होस्पिचल में ऑक्सीजन खत्म हो चुकी है ऐसे में जिन मरीजों को आक्सीजन की जरुवत है उनके तीमरदार आक्सीजन प्लांट के बाहर सिलिंडर लेकर लंबी लंबी लाइन लगा कर खड़े हुए हैं और अपनी बारी का इंतजार कर रहे हैं कुलिणा संक्रीमन का एक ऐसा दोर आया जिस दोर में हवा के लिए यानि की ऑ्कसीजन के लिए भी लंबी कतारों में खड़ा होना पढ़ा है को लेने के लिए लोग अपने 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 चाने वालों को बचाने के लिए लंबी कतार में खड़े हैं और समझते हैं कि किस तरह की फीरा है जिस तरह में यह लोग आज कतार में खड़े हैं क्या लेना और समस्वे स्वे की मुख्त में हुआ कर पी आज उसका भी पैसा देने के लिए विवस्ट है क्या नाम है सब्सक्राइब आज किती देसे यह पक्राइब एक घंटा होगा क्या लेने के लिए खड़ेंगे लिए लगानी पड़ रही और भी रोगां से बात करेंगे क्या नाम है तो क्या खड़ेंगे लिए और अप्सिजन के लिए और बिमारी खतरनाक है जी जी इसे मास लगाना चाहिए जोगों ने नजर अन्दाज कि दूरी और लोग समझने भी लगे हैं क्योंकि जिस तरीके से कुर्वा संक्रमन एक बार वापस आया और देश में देखते ही देखते अपने पहार पसादे लगा और इसी कि वगारा आज आज आक्सिजन को खरीदने के लिए भी लंबी जोगों की जान चली गई है रात में ऑक्सिजन खत्म होने की खत्म हो गई थी बीस लोगों की मौत हो गई है जिसके बाद से अस्पताल में हरकम मचा हुआ है आज दोफर करीब एक बजे आक्सिजन का टेंकर पुलिस की निगरानी में अस्पताल में पहुचा आ गया जिसके बाद अस्पताल प्रशासन ने राहत की सांस ली है आइर आप देखते हैं पुलिस की तरफ से जो है यहां पर सुरक्षा में पुलिस की सुरक्षा में ऑख़ी जेकर आ आये है कि यह भी आक्सिजन कितने देर की है कितने देर और यहां पर जो है मरीड वो सफर कर सकते हैं और अपनी चान से लड़ सकते हैं तो आप सेफ रहिए सुरक्षित रहिए और अपना ख्याल लगिए फिलाल इतना ही